हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सब लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। पेट एग्जामिनेशन प्रिपरेशन की वीडियो में या फिर सीरीज वीडियो में कहें तो हम लोग पिछले वीडियो में गणित सब्जेक्ट से साधारण अंकगणितीय समीकरण के बारे में पढ़ा, जिसको हम लोग simple arithmetic equation भी बोलते हैं। इसमें हम लोगों ने ये देखा कि किस प्रकार से मतलब इसका क्या फार्मूला होता है, क्या बेसिक नियम इसके होते हैं, किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कुछ एग्जाम्पल भी उसका देखा। आज हम लोग पढ़ेंगे कि इससे किस प्रकार के एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा है कि यदि x बराबर a तथा y बराबर b समीकरण x minus y तथा x plus y is equal to 8 के युग्म का हल है, मतलब पेयर का हल है, तो a तथा b का मान ज्ञात कीजिए। बहुत सही है, कोई दिक्कत नहीं है बिल्कुल। X बराबर a, y बराबर b, तो हम लोग क्या कहेंगे, x की जगह पे a रख देंगे, y की जगह पे b रख देंगे। तो देखिए पहला जो इक्वेशन है, पहला समीकरण है, पहला समीकरण x minus y is equal to 4 है। तो यहाँ पे दिया है x बराबर a और यहाँ पे दिया है x बराबर a और y बराबर b, यानी कि x की जगह पे a रखेंगे, y की जगह पे b रखेंगे। तो पहले समीकरण के हिसाब से क्या आ जाएगा, a minus b is equal to 4। और दूसरा समीकरण क्या दिया है, x plus y is equal to 8, तो a plus b is equal to 8। अब इन दोनों को जोड़ेंगे तो देखिए जब जोड़ेंगे तो ये माइनस है और ये प्लस है, कैंसिल हो जाएगा, और a धन a कितना आ जाएगा, 2a, 2a is equal to 12, तो a is equal to कितना आ जाएगा, 12/2, तो 12/2 यानी 6। A की वैल्यू कितनी आ गई, 6 आ गई। अब इस a की वैल्यू यहां पे रख देंगे इसमें, तो उस हिसाब से क्या है, a की वैल्यू 6 है, तो 6 plus b is equal to 8 है, तो b is equal to कितना आएगा, 8 माइनस 6, तो b is equal to 2। तो a comma b की वैल्यू कितनी आ गई, 6 कामा 2, ये हमारा आंसर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, लगातार तीन संख्या का योग 96 है तो सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के बहुत सारे तरीके हैं, जो क्वेश्चन दिया गया है इसको सॉल्व करने के लिए बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन हमें वो तरीका अपनाना होगा जिससे टाइम बचे। ठीक है, तो क्वेश्चन को समझिए, लगातार आई हुई तीन संख्याओं का योग 96 है तो सबसे बड़ी संख्या क्या है। ध्यान से सुनिए, बोला गया है लगातार, यानी पहली, उसके बाद तुरंत दूसरी, उसके बाद तुरंत तीसरी, बीच में गैप नहीं है। तो जब इस प्रकार का क्वेश्चन आए जिसमें लगातार हो, कंटिन्यूएशन हो, तो उसका एवरेज निकालेंगे। एवरेज यानी जब निकालेंगे, एवरेज का मतलब बीच वाली संख्या, एवरेज का मतलब क्या होता है, बीच वाली संख्या। तो बीच वाली संख्या के पहले वाली संख्या छोटी होगी और बीच वाली संख्या के बाद वाली संख्या बड़ी होगी, तो हमारा आंसर निकल जाएगा।
एक तरीका ये हो गया। दूसरा तरीका क्या है, बोला गया है कि लगातार आई हुई तीन संख्याओं का योग 96 है, ठीक है। तो 96 लगातार तीन मतलब पहली संख्या मान लीजिए x, तो दूसरी x plus 1 हो जाएगी, तीसरी x plus 2 हो जाएगी, तो x धन x plus 1 धन x plus 2, ऐसे करेंगे। और भी तरीका है लेकिन हमें शॉर्टकट अपनाना है। देखिए पहले क्या करते हैं, अगर इसका योग निकालेंगे 96 तो इसका 96/3, बोला गया तीन संख्याओं का योग कितना है, तो यानी पहली संख्या, दूसरी संख्या, तीसरी संख्या, और तीसरी संख्या का योग है कि आपस में जोड़ने के बाद 96 आ रहा है, तो 96/3, तो जब 96/3 करेंगे तो कितना आ जाएगा, 3 त्रिका 9, 3 गुना 6, ठीक है। तो 96/3 करेंगे तो कितना आ जाएगा, 32 आ जाएगा, ठीक। 3 गुना 6, 3 त्रिका 9, तो बीच वाली संख्या क्या है, 32 है, इसके पहले वाली कितनी होगी, 31 होगी, इसके बाद वाली कितनी होगी, 33 होगी। तो बड़ी संख्या कितनी है, बड़ी संख्या 33 है। और देख लीजिए हमारा 96 भी आ रहा है, 3 2 5 1 6, 3 3 6 3 9, 96, ठीक है। तो ये आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, एक संख्या 55 से उतनी बड़ी है जितनी 79 से छोटी है, संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए समझिए, कोई संख्या है, अगर उस संख्या में 55 ऐड किया जा रहा है, जोड़ा जा रहा है, तो वो बराबर आ रही है किसके, अगर उसमें से 79 घटाया जा रहा है, या फिर सॉरी किसी संख्या, उस संख्या में 55 अगर जोड़ा जा रहा है, ठीक है, तो वो किसके बराबर हो रही है, उस संख्या को अगर 79 में से घटा रहे हैं। तो देखिए माना संख्या क्या है, माना संख्या x है, y भी मान सकते हैं जिसको x से तकलीफ होगी, ठीक है। माना संख्या x है तो x plus 55 बराबर 79 से छोटी 79 माइनस x। अब इस माइनस x को इधर लाएंगे तो बोलेगा हम अपना साइन में चेंज कर देंगे, तो साइन चेंज करेंगे तो 2x हो जाएगा, तो 2x is equal to 79। तो ये बोलेंगे, जब ये बोलेगा 55 कि जब तुम इधर आ रहे हो हम उधर चले जाएंगे, हमें तुम्हें नफरत है, तो चले गए उधर, ठीक। तो 2x is equal to 9 में से 5 गया 4 और 7 में से 5 गया, 7 में से 5 कितना हो गया भैया, 2, 24। Therefore x is equal to 24 बटे 24 बटे 2 is equal to 12 आ गया। तो अब x is equal to 12 आया है और हमें संख्या बतानी है, तो संख्या कितनी है, मान लीजिए x plus 55, तो 12 बटे 55 कितना हो गया, 67।
इसी 12 को 79 में से माइनस करके देंगे तब भी 67 आएगा, बात एक ही है। संख्या कितनी होगी 67। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी संख्या और उसके 2/4 के बीच का अंतर 60 है। 2/4 की मान लीजिए अगर संख्या x है तो उसका 2/4 2/4 होगा, ठीक है। किसी संख्या और उसके 2/4 का अंतर 60 है, संख्या ज्ञात कीजिए। तो लिखिए चलिए यहाँ पे, माना संख्या x है, ठीक, मान लिया कि संख्या x है, तो दिया गया है x का 2/4 यानी कि x गुणे 2/4 और 2/4 मतलब सॉरी ध्यान से देखिए, किसी संख्या और उसके 2/4, तो x यानी वो संख्या माइनस x का 2/4 यानी x into 2/4 is equal to कितना है 60 है। इसका एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा, इसका एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा 4x, इधर बचा माइनस 2x बटे 4 is equal to 60। अब जब 4 को दाहिनी तरफ भेजेंगे तो 60 में गुणा हो जाएगा, ठीक है। तो 4x में से 2x निकला, कितना बचा 2x बचा, 2 4 में से 2 निकला 2 बचा, तो 4x minus 2x is equal to 2x, और 4 इधर जाएगा तो गुणा हो जाएगा, 4 6 24 बराबर 240, ठीक है। तो x बराबर कितना हो जाएगा 240 बटे 2, तो ये जब काटेंगे तो कितना हो जाएगा 120। तो आंसर हमारा कितना हो गया 120। अगला क्वेश्चन देखिए, यदि दो संख्याओं का योग 137 अंतर 43 है तो संख्याएं क्या होंगी। पिछली वीडियो में जब हम नियम के बारे में एक्सप्लेन कर रहे थे तो सेम सेम एग्जांपल एक्सप्लेन किए थे। अब आप लोग बताइए कि इसका आंसर क्या होगा, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा कि दोनों संख्याएं क्या होंगी। मैं हिंट दे दे रहा हूं कि पहली संख्या 90 है, इतना समझ लीजिए। अब आपको बताना है कि दोनों संख्याएं क्या होंगी। इस क्वेश्चन को आप लोगों को सॉल्व करना है, मैं नहीं करूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दो संख्याओं के वर्गों का योग 68 है। कोई संख्या दो ठो है, उनका अगर पहले स्क्वायर किया जा रहा है फिर जोड़ा जा रहा है, तो स्क्वायर मतलब वर्ग करके जोड़ने पर जो रिजल्ट आ रहा है वो 68 है, ठीक है। वर्ग करके जोड़ने पर रिजल्ट कितना है 68 है। और उनके अंतर का वर्ग मतलब फिर उन्हीं दोनों संख्याओं को अगर आपस में घटाया जा रहा है फिर वर्ग किया जा रहा है तो आंसर कितना है, रिजल्ट परिणाम कितना है 36 है। तो दोनों संख्याओं का गुणनफल ज्ञात कीजिए। चलिए तो यहां पे लिख लीजिए कि माना संख्याएं a तथा b है, आप कुछ भी मान सकते हैं।
माना संख्याएं a तथा b हैं। प्रश्नानुसार संख्याओं के वर्गों का योग क्या है, यानी कि संख्या का वर्ग यानी a square plus b square कितना दिया हुआ है 68। ठीक है, उसके बाद दिया है अंतर, उनके अंतर का वर्ग। ठीक, अंतर यानी कि a minus B, इनका अंतर हो गया। अब इसका वर्ग करेंगे स्क्वायर यानी is equal to कितना दिया हुआ है 36। क्या पूछा है, गुणनफल यानी कि a into b is equal to question mark. ये देखिए इतना दिया हुआ है, दो चीज दिया है, तीसरा पूछ रहा है। अब आप लोगों को एक चीज पता होना चाहिए, मैं पिछले वीडियो में पढ़ाया था एक फार्मूला, a minus B का होल स्क्वायर होता है a square plus b square minus 2ab। ठीक है, ये होता है। इसीलिए मैं बताया था कि कुछ फार्मूले ऐसे होते हैं आइडेंटिटी के जो इस प्रकार के प्रश्नों में यूज होंगे, इसीलिए मैं फार्मूला वहां पे दे दिया था। ठीक है, तो a minus B का होल स्क्वायर होता है a square plus b square minus 2ab। देखिए ab पूछा है यानी हाई ab की जो वैल्यू पूछी है, a minus b का होल स्क्वायर, देखिए इसकी वैल्यू दे दी है 36, a square plus b square की वैल्यू दे दी है 68। तो रखेंगे, देखिए ये हो गया a minus B का होल स्क्वायर की वैल्यू कितनी है 36 बराबर a square plus b square की वैल्यू कितनी है 68, तो 68 हो गया माइनस 2ab। तो हाई 2ab कह रहा भैया हम यहां नहीं रहेंगे, हम इधर जाएंगे बाईं तरफ। 36 कह रहा है ठीक है तो हम भी दाईं तरफ जाएंगे। तो 2ab जब बाईं तरफ आ गया तो इसका साइन चेंज हो गया, 2ab is equal to 68 minus 36। ठीक, तो 2ab is equal to 8 में से 6 निकला 2, 6 में से 3 निकला 3, 2ab is equal to 32। तो ab बराबर 32/2, तो ab बराबर 32/2, तो 16 दूनी 32, ab की वैल्यू कितनी आ गई 16 आ गई। यानी ab यानी दोनों संख्याओं का गुणनफल इंटू b, तो संख्याओं का गुणनफल कितना हो गया 16 हो गया भैया। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, दो संख्याओं का योगफल 14 तथा अंतर 10 है। दो संख्याएं दी गई हैं, दोनों संख्याओं में उन दोनों संख्याओं का योगफल 14 है, अंतर उनका 10 है, संख्याओं का गुणनफल पूछा है। बहुत ही सरल क्वेश्चन है, देखिए कैसे सॉल्व होगा। माना कि संख्याएं क्या है x y है, मान लीजिए x y क्या है संख्याएं हैं। क्या दे दिया गया और एक चीज छोड़िए, हटाइए हटाइए। पिछले वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताया था कि अगर संख्याओं का योगफल और अंतर दिया है तो दोनों संख्याएं निकालना आसान हो जाता है। कैसे निकलता है? एक बार बड़ी संख्या निकालते हैं, एक बार छोटी संख्या निकालते हैं। अगर योगफल और अंतर दिया है तो बड़ी संख्या क्या होगी? योगफल धन अंतर बटे 2। छोटी संख्या क्या होगी? योगफल माइनस अंतर, मतलब ऋण अंतर बटे 2। तो चलिए देखिए पहली संख्या बोलिए या फिर बड़ी संख्या बोल लीजिए। बड़ी संख्या क्या होता है? योग धन अंतर बटे 2। तो योग कितना है? 14, धन अंतर कितना है? 10 बटे 2, यानी कि 14 10 कितना हो गया? 24, और 24 बटे 2 यानी कि 24 को 2 से भाग देंगे कितना होगा? 2 बारह 24, 12 दूनी 24, 12 आ गया। एक संख्या हमारी कितनी आ गई? 12। छोटी संख्या निकालिए, चलिए जल्दी कीजिए, छोटी संख्या कैसे निकलेगी, निकालिए जल्दी से। तो क्या हो जाएगा? योग माइनस अंतर, अंतर जो दिया है बटे 2। योग की वैल्यू कितनी है? 14 दे दी है। अंतर की वैल्यू कितनी है? 10 दे दी है। तो 14 माइनस 10 बटे 2, 14 में से 10 निकला 4, और 4 बटे 2, 2 दूना के 4, यानी कि 4 बटे 2 बराबर 2। तो देखिए दोनों संख्याएं, पहली संख्या 12 हो गई, दूसरी संख्या क्या हो गई? 2 हो गई। तो अब पूछा गुणनफल, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, गुणनफल बराबर बड़ी गुणे छोटी, तो कितना आ जाएगा? 12 गुणे 2 बराबर 24। ये हमारा आंसर आ गया। चलिए तो अगले क्वेश्चन के बारे में देखते हैं। दो संख्याओं का गुणनफल 45, अंतर 4, तो संख्या के वर्गों का योग ज्ञात कीजिए। देखिए बहुत सरल है, क्या है? मानिए कि संख्या क्या है, x, y है। प्रश्नानुसार संख्याओं का गुणनफल कितना दिया है, यानी कि x into x गुणे y बराबर कितना है? 45 है। अंतर कितना है? X minus y बराबर कितना? 4। संख्याओं के वर्गों का योग ज्ञात करना है, तो संख्याओं के वर्गों का योग यानी x plus, यानी कि संख्याओं के वर्गों का योग यानी x square plus y square पूछ रहा है। देखिए हमें पता है x minus Y दिया हुआ है, हमें पता है कि a minus B का होल स्क्वायर वाला फार्मूला पता है। तो चलिए x minus Y का होल स्क्वायर बराबर क्या होता है? X square plus y square minus 2xy। वही चीज है, a minus B का whole square a square plus b square minus 2ab। चलिए तो x minus Y यानी कि x minus Y देखिए दिया हुआ है, तो 4 का स्क्वायर हो जाएगा बराबर x square plus y square ये पूछ रहा है, ठीक है, तो इसको ऐसे रख देंगे x square plus y square minus 2xy, देखिए कितना है 2xy, तो xy की वैल्यू कितनी है गुणे 45, ठीक, ये हो जाएगा हमारा 16 Is equal to x square plus y square minus 45 Duna 90, और 90 बोला भैया हमारा साइन जो है निगेटिव में है, हम पॉजिटिव में करना चाह रहे हैं, इसलिए हम दाहिनी तरफ बाएं तरफ जाएंगे, ये भाई साहब इधर आ जाएंगे, तो कितना हो जाएगा x square plus y square, जब इधर जाएंगे तो 90 प्लस 16 जो कि 106, 106, यही हमारा क्या हो गया आंसर हो गया। अगला देखिए क्वेश्चन, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, क्या है, यदि पिज्जा के 4/7वें भाग का मूल्य 300 रुपया है तो पिज्जा के 4/5वें भाग का मूल्य बताइए कितना महंगा है। चलिए तो 4/7वें भाग का मूल्य क्या हो गया, मूल्य देखिए मिट भी रहा है, चलिए मूल्य बराबर कितना हो गया 300। तो पूर्ण पिज्जा, एक पूर्ण पिज्जा मतलब पूरा एक कंप्लीट पिज्जा का मूल्य कैसे पता करेंगे, 300 बटे 4/7, तो क्या हो जाएगा ये 300 गुणे 7/4, तो फाइनली कितना हो जाएगा ये, तो देखिए जब इसको डिवाइड करेंगे किससे किससे किससे, 75 गुणे 7 कितना हो जाएगा, 7 25 35, 3 7 7 49, 3 52, 525। पिज्जा का मूल्य 525 रुपए, तो इसलिए 4/5वें भाग का, तो 4/5वें भाग का जब पूछेगा तो 4/5 गुणे 525, ठीक, 5 1 कम 5, 0, 5 25 25, 105, 5 से 5 कट गया, तो 5 4 25 20, 4 0 0, 2 4 1 4, अरे बाप रे बाप, ये तो 420 आ गया रिजल्ट। चलिए ठीक है, तो अगला क्वेश्चन पूछा है, यदि तीन संख्याएं 2:3:5 के अनुपात में है तथा योगफल का 2 गुना 200 है तो बड़ी संख्या का वर्ग क्या होगा। मतलब तीन संख्याएं दी गई हैं जो कि किस अनुपात में है, 2 संबंधी 3 संबंधी 5, 2:3:5 के अनुपात में है, और उन संख्याओं के योगफल का 2 गुना जो कि 200 है, तो सबसे बड़ी संख्या क्या कीजिए। देखिए बहुत सरल क्वेश्चन है, देखिए क्या होगा, मान लेंगे कि संख्याएं 2x, 3x, 5x हैं, ठीक है, माना कि संख्या क्या क्या है, 2x, 3x, 5x है, ठीक। अब बोला गया है कि योगफल का 2 गुना 200 है, तो 2 गुना किसका योगफल का 2x plus 3x plus 5x Is equal to कितना दिया हुआ है 200। ठीक, तो 2 3 5 5 10, 10x हो गया, और 2 से जब इधर जाएगा 2 से इसे कट सकते हैं तो क्या हो जाएगा, 2 1 कम 2 और ये हो जाएगा 100। ठीक, तो क्या हो गया 10x बराबर 100, x बराबर कितना हो गया, x बराबर कितना हो गया 10। और बड़ी संख्या इसमें सबसे बड़ा क्या है 2 3 5 में सबसे बड़ा क्या 5 है, तो 5x is equal to 5 गुणे 10 बराबर 50। तो बड़ी संख्या हमारी 50 निकल गई। लेकिन पूछा क्या है, बड़ी संख्या का वर्ग पूछा है, तो 50 का वर्ग यानी 5 5 2500, आंसर हमारा कितना आ गया 2500 आ गया। ठीक है, ये 2500 आ गया। देखिए अगला क्वेश्चन देखिए जो कि बहुत ही सरल है। 100 अंकों की कितनी धनात्मक संख्याएं पाई जाती हैं। जैसे मान लीजिए कि 2 अंकों की कितनी होगी, 3 अंकों की, वैसे 100 अंकों की कितनी धनात्मक संख्याएं पाई जाती हैं, तो उसको देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। तो एक अंक की कितनी होती है भैया, 9 होती है। ठीक, 2 अंक की कितनी होती है, 2 अंक की कितनी होती है 90, लेकिन इसको लिख सकते हैं 10 गुणे, सॉरी इसको क्या लिख सकते हैं 9 गुणे 10 की घाते 1, 9 दहा में 90। 3 अंक की अगर निकालेंगे क्या हो जाएगा, 900 होती है, लेकिन होगा कितना 9 गुणे 10 की घाते 2। एक ध्यान दीजिए, एक चीज ध्यान दीजिए, 9 गुणे 10 की घाते 2, 3 पूछ रहा है 2, 4 पूछेगा 3, 5 पूछेगा 4। अगर मान लीजिए 4 अंक की मैं पूछूं, 4 अंक का बोलूं कितना हो जाएगा 9000 होता है। ठीक है, लेकिन उसको लिखेंगे कैसे, 9 गुणे 10 की घाते 3। तो देखिए पैटर्न समझिए। तो इसी प्रकार क्या हो जाएगा 100 अंक की, तो 100 अंक की क्या हो जाएगा 9 गुणे 10 की घाते 1 कम 4 पूछ रहा है तो 1 कम 3, पावर 3 हो रहा है, 3 पूछ रहा है तो 1 पावर कम 2, 2 पूछ रहा है तो 1 पावर कम 1, तो इसीलिए 100 पूछ रहा है 1 पावर कम 99, तो 9 गुणे 10 की घाते 99, ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, संख्याओं का योग 14 और संख्याओं के वर्गों के मध्य जो अंतर है वो 56 है, तो वर्गों का योग क्या होगा। ध्यान से देखिए क्या दिया गया है। मान लीजिए कि संख्याएं x और y हैं, दिया गया है कि संख्याओं का योग x plus y बराबर कितना है 14 दे दिया है, वर्गों के मध्य अंतर 56 है, यानी कि x square minus y square बराबर कितना, 56। ठीक, तो वर्गों का योग ज्ञात कीजिए, यानी x square plus y square is equal to question mark. यहां से देखिए x square minus y square, एक फार्मूला पिछले वीडियो में हम लोग पढ़े थे, क्या होता है, a square minus b square is equal to एक ब्रैकेट में a plus B और दूसरे ब्रैकेट में a minus B. ठीक है, तो क्या हो गया, इसको लिख सकते हैं x square minus y square को क्या लिख सकते हैं, एक ब्रैकेट में x minus Y और दूसरे ब्रैकेट में x plus Y, या फिर x minus y x plus y, बात एक ही है। अच्छा, तो देखिए क्या दिया गया है, x square minus y square is equal to 56 और x square minus y square को ये लिख सकते हैं, तो क्या हो जाएगा x plus y x minus y is equal to 56 दिया हुआ है। अब देखिए x plus y x minus y यही क्या है, ये वाला है। ठीक है, x plus Y की वैल्यू कितनी है, 14 है, 14 गुणे x minus y is equal to 56। तो यहां से x minus Y बराबर 14 बटे में जाएगा, 14 चौके 56, 4 हो जाएगा। X minus Y की वैल्यू कितनी होगी, 4 होगी। तो देखिए x minus Y की वैल्यू 4 और यहाँ पे x plus Y की वैल्यू कितनी है, 14 है। दोनों को जोड़ेंगे तो y से y minus और प्लस कैंसिल हो जाएगा, x से x कितना है 2x हो जाएगा, बराबर 18, 14 4 18, तो x बराबर 18 बटे 2 यानी 9, x की वैल्यू कितनी आ गई, 9 आ गई। ठीक है, अब क्या चाहिए हमको, y की वैल्यू चाहिए, तो y की वैल्यू हम किस में रख देंगे, y की वैल्यू हम किस में रखेंगे, किसी में रख देंगे। तो 9, अब इधर देखिए हम मान लीजिए इसमें रख दे रहे हैं, तो कितना हो जाएगा, x की वैल्यू 9 है, तो 9 plus y is equal to 14, y is equal to इधर जाएगा y minus 14 is equal to कितना हो जाएगा, y minus sorry 14 minus 9 कितना हो जाएगा, 5। तो x की वैल्यू 9 आ गई, y की वैल्यू 5 आ गई। पूछा है क्या, वर्गों का योग, तो x यानी 9 9 81 प्लस y plus 25। ठीक, तो क्या है, 81 में जब 25 ऐड करेंगे तो 5 1 6 और 8 2 10, 106 इसका भी आंसर आ गया। ठीक है, चलिए तो अगला क्वेश्चन देखा जाए। अगला क्वेश्चन हमारा है, यदि दो क्रमागत विषम संख्याओं के वर्गों का अंतर 64 है, तो उनका योग ज्ञात कीजिए। तो मान लीजिए क्रमागत विषम संख्या, मतलब कि पहली संख्या अगर 1 1 होगी, एक विषम है, तो दूसरी 3 होगी, फिर 5 होगी, ऐसे ही होगा। लेकिन ये कैसे आएगा? जैसे मान लीजिए पहली संख्या x 1 है, तो एक में जब 2 और 3, यानी पहली विषम, उसके बाद दूसरी सम है, तीसरी विषम, तो अगर एक में जब हम 2 ऐड कर रहे हैं तब 3 आ रहा है, तो वही सोचेंगे, ठीक है। माना विषम संख्याएं, जो क्रमागत विषम संख्याएं हैं, क्या क्या हैं, x और x plus 2 है। क्यों लिया गया? क्योंकि अगर पहली 1 होगी तो x plus 2 में दूसरी 3 होगी तभी विषम होगा। अगर मान लीजिए 3 है तो ये 5 होगी, अगर ये 7 है तो ये 9 होगी, ठीक है। दिया है कि संख्याओं के वर्गों का अंतर 64 है, तो x plus 2 का square minus x square is equal to 64। देखिए x plus 2 का square minus x square is equal to कितना दे दिया गया है, 64 है। तो इसको ब्रेक करेंगे a plus B के होल, तो इसको a plus B के स्क्वायर वाले पे तोड़ेंगे तो ये हो जाएगा x square plus 4 plus 2ab, तो 4x minus x square is equal to 64। X square से x square cut जाएगा, 4 जाएगा उधर तो माइनस हो जाएगा, तो 4x is equal to 60, क्योंकि 60 64 में से 4 निकला 60 हो गया, तो x is equal to 60 बटे 4 तो बराबर 15। हमारी x की वैल्यू कितनी आ गई, 15। लेकिन पूछा है तो उनका योग, मतलब संख्याओं का योग, हम संख्या क्या माने हैं, x और x plus 2, तो संख्या हमारी है 15 और प्लस 15 प्लस 2 यानी 17, तो कितना हो जाएगा, कितना आ जाएगा, 32 आंसर आएगा, क्योंकि 15 प्लस 17 मतलब 32, ये आंसर है। 8 लगातार पूर्णांक संख्या का योग 4 है। अगला क्वेश्चन देखिए, 8 लगातार पूर्णांक संख्या का योग 4 है, सबसे छोटी पूर्णांक संख्या क्या होगी? तो मान लीजिए कि माना पूर्णांक संख्याएं क्या, x, x plus 1, x plus 2, x plus 3, ऐसे ये कहां तक है, x plus 7 तक है, x plus 7 तक है। तो पूछा है कि योग 4 है, 8 लगातार पूर्णांक संख्याओं का योग 4 है, तो x से लेकर के x plus 7 तक जोड़ेंगे तो हो जाएगा 8x, और 1 से लेकर के 7 तक जोड़ेंगे तो हो जाएगा 28, 1 से लेकर 7 तक जोड़ेंगे 28 हो जाएगा। तो इतना सबको आपस में जोड़ा गया, कितना आ गया 8x plus 28, 8x plus 28 किसके बराबर है, 4 के बराबर है। तो 8x बराबर, जब भाई 28 उधर जाएगा तो माइनस में आ जाएगा, तो माइनस 28 प्लस 4, ठीक, -28 प्लस 4, तो इधर क्या हो जाएगा, जब इधर चलेंगे तो क्या हो जाएगा 8x is equal to 28 में से 4 निकला कितना होगा माइनस का 24, x is equal to -24 बटे 8, हमारा x is equal to कितना आ जाएगा -3। तो सबसे छोटा पूर्णांक कितना हो गया -3। लेकिन अगर पूछता सबसे बड़ा पूर्णांक तो x की वैल्यू -3, तो यहां पे रख सकते थे -3 प्लस 7 तो 4, सबसे बड़ा पूर्णांक क्या आता 4, और सबसे छोटा पूर्णांक कितना है -3। ठीक है, तो ये रहा इसका आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए जो आज का आखिरी होगा, बहुत ही सरल है। दो संख्याओं का अनुपात 9 संबंधित 11 का है, गुणनफल 6336 है, तो सबसे छोटी संख्या बताइए। ठीक, देखिए सबसे कैसे सॉल्व करेंगे। माना संख्याएं 9x तथा 11x हैं, प्रश्नानुसार क्या हो जाएगा 9x multiply by 11x is equal to 6336, 11 9 99 x into x x square, तो 99x square बराबर 6336, x square बराबर 6336 बटे 99। तो जब इसको सॉल्व करेंगे 99 तो कितना आएगा 64। ठीक है, तो x square बराबर 64, तो x की वैल्यू 64 का रूट कितना होगा है 8, 8 आ गया। अब पूछा है कि छोटी संख्या, तो छोटी संख्या 9x है, बड़ी संख्या 11 है, 11x है, तो छोटी संख्या 9x is equal to 9 गुणे 8 बराबर 9 8 72, ये रहा रिजल्ट इसका। तो ये रहे कुछ सवाल जो कि पेट एग्जाम के पैटर्न के हैं। अगली वीडियो में भी हम लोग कुछ क्वेश्चन देखेंगे इससे रिलेटेड, और उसके बाद फर्दर आप टॉपिक आगे पढ़ेंगे। तब तक के लिए प्लीज पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप तक पहुंचे और किसी से पहले पहुंचने से। ठीक है, thank you so much.